आज डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरट वीडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनेट करें हमारा प्रशन है, प्रूटीन संसलेशन का वर्णन कीजिए तो यहां पर जो है, हमने प्रूटीन संसलेशन के बारे में बात करनी है प्रूटीन संसलेशन, प्रूटीन, संसलेशन या हम कह सकते हैं प्रोटीन सिंथिसिस तो हमारे पास जो है जब हम प्रोटीन संसिलेशन की बात करेंगे तो इतमी जो है हमारे पास जब अमेनों अमल की सप्टाइड बंधन से जूड़ी सरंचना को हम प्रोटीनिया प्रोटीनिया प्रोटीन संसिलेशन में निकलिक अमलों में जो है वो स्बांफिक सूशनौं का प्रवा जो है वो एक दिशा में होता है तो लिखलेंगे हम यहां पे हमारे पैस्जओ है अमीरों अमल की मेक्षिश्स कहें, आमेनों अमल की, अमल की Peptide बंधन से जुड़ी सरंचना को जुड़ी सरंचना को प्रोटीन या पॉली पेप्टाइड जेन कहते हैं या प्रोटीन जेन कहते हैं साथ ही इसमें जो है यह प्रोटीन संसलेशन में जो है वो हमारे पास नुकलिक अमल का नुकलिक अमल का जो है यह हम कह सकते हैं नुकलिक अमलों से जो है वो अनुवांसिक सूचनाओं का अनुवांसिक सूचनाओं का प्रवाह जो है वो एक दिशा में होता है साथ ही जब हम बात करेंगे कि प्रोटीन संसलेशन जो है इसकी प्रक्रिया जो है हमारे पास यह हमारे पास जो है वो दो चरणों में पूरी होती है दो चरणों में पूरी होती है पहला चरण है हमारे पास ट्रांस्क्रिप्शन और जो दूसरा चरण है हमारे पास वो है ट्रांस्क्रिप्शन ट्रांस्क्रिप्शन इन दो चरणों में जो है वो हमारे पास प्रोटीन संसलेशन की प्रक्रिया जो है वो पूरी होती है अगर हम बात करें पहले ट्रांस्क्रिप्शन की ट्रांस्क्रिप्शन की जब हम बात कर तो हमारे पास क्या है ट्रांस्क्रिप्शन में जो है यह हमारे पास जो है वो DNA में से जो है अनुवानसिक सुचनाओं को mRNA में सानांतरन को ट्रांस्क्रिप्शन कहते हैं जब भी हमारे पास जो DNA से अनुवान्शिक सूचनाएं होती हैं, उन सूचनाओं को जो है, सूचनाओं का क्या की अज़रता है? सूचनाओं का mRNA में, mRNA में जो है, वो स्थानांतरन किया जाता है, इसको हम क्या कह देते हैं? इसको हम ट्रांस्क्रिप्शन कह देते हैं, साथ ही इसमें क्या है? RNA Polymerase Engin द्वारा इस प्रक्रिया संपन होती है, यह जो प्रक्रिया होती है, यह हमारे पास RNA, RNA Polymerase Engin द्वारा जो है, वो संपन की जाती है, इसके द्वारा संपन होती है. इसमें जो है, हमारे पास क्या होता है? ट्रांस्क्रिप्शन में जो है, वो DNA के जो है, प्रोमोटर हिस्से में इस Engin को, इस Engin के बंधने से ही बाद ही यह प्रक्रिया सारंब होती है. जब हमारे पास क्या होता है? DNA होता है, DNA के जो प्रोमोटर हिस्से होता है, जहां से जो है, हमारे पास क्या होता है? प्रक्रिया शुरू होता है, वहाँ पे जाके जब हमारे पास क्या होगा? प्रोमोटर हिस्से पे जो है, यह Engin जो है, वो बंधेगा तब यह प्रक्रिया जो है, वो प्रारंब हो जाए साथ ही हमारे पास जो है इस ट्रांस्क्रिप्शन के जो है वो हमारे पास तीन प्रमुख चरण होते हैं इसमें है हमारा पहला जो चरण है वो है इसमें है हमारा प्रोमोटर से बंदन एवं आरन्य श्रिंखला का प्रारम तो हम यहां लिखेंगे पहला है प्रोमोटर प्रोमोटर से बंधन, से बंधन, एवं, आर एन ने, श्रींखला का प्रारम. तो इसमें क्या होता है हमारे पास, इसमें जो है पहले चरण में, यहां पे जो DNA होता है धागी पर, जहां पे क्या होता है, स्टार्ट जो होता है हमारा, यहां पे जो है, वो स्टार्ट सिग्रल रहता है और इसे प्रोमोटर कहते हैं, यहां से जो है, हमारे जो कोई भी प्रक जिसे प्रोटेइंग सिंसलेशन की प्रक्रिय यहां से शुरू होती है यहां पर पास एड़नीर और थारमिन अधिक होता है यहां से रने जो है है चैन बनना शुरू हो जाती है इसमें हमारे पास दूसरा चरन है इसमें हमारे पस और ने polynucleotide RNA polynucleotide chan में विद्धी होती है जो भी chain बनती है वसमें आगे क्या रहोता है विद्धी होती है RNA polynucleotide chan में विद्धी से मेरा भीवराइस में जो RNA polymerase होता है वो DNA के nitrogen based वे वो प्रतिलिपी तियार करता है जिसकी वज़े से इसमें एक भाग लेता है और जो हमारे पास mRNA है, mRNA की लंबाये में वृधि 5 प्राइम से 3 प्राइम की और होती है, तीसरा जो चरण है हमारे पास इसमें क्या है, इसमें जो है वो ट्रांस्क्रिप्शन का समापत होता है, समापन होता है, ट्रांस्क्रिप्शन का जो है, वो इस में क्या होता है? समापन होता है. जब क्या होता है? DNA जो है, जब DNA stop signal पर RNA polymerase पर पहुंचता है, तो RNA का translation रुक जाता है. अब हम बात करेंगे हमारे पास इसके बाद जो है, वो क्या आता है? वो आता है translation. अब हम बात करेंगे, translation क्या है हमारे पास? दूसरा जो है, वो translation. अब मैं बताऊंगे आपको कि translation क्या है? तो translation जो है, हमारे पास जो mRNA में उपस्तित अनुवांसिक सूचनाओं के अनुरूप जो अमीनो अमल से protein translation है, वो translation पहलाता है. तो हम लिख लेते हैं, जो हमारे पास यहां पर mRNA में उपस्तित अनुवांसिक सूचनाओं का या सूचनाओं के जो अनुरूप अमीनो अमल अमीनो अमल से जो है, वो protein translation को क्या कहलाता है? ट्रांसलेशन केहलाता है, वो translation की क्रिया जो है, वो कहां पर होती है? यह होती है, हमारे पास ribosomes में होती है, और mRNA का जो एक कोडोन जो है, वो एक बार में क्या संदेश जो है, पांच प्राइम से, जो भी हमारे पास translation का एक कोडोन है, वो क्या करता है? वो पांच प्राइम से जो है, वो तीन प्राइम के किनारे की ओर अगरसर करता है, और किसी अमीनो अमल में जो है, वो साइटो प्लाजम से mRNA तक ले जाने में tRNA होते हैं, जो भी हमारे किसी भी अमीनो अमल के जो है, वो साइटो प्लाजम से जो है, वो mRNA तक ले जाने के लिए यहां पर क्या होते हैं? tRNA होते हैं, जिसमें क्या होता है, जिसमें उपल से जो एंटी कोडोन होते हैं, वो mRNA को, mRNA के कोडोन के पूरक होते हैं, और इसके बाद जो है, वो हमारे पास दूसरा जो अमीनो अमल होता है, राइबोजोंस में, उसे जो है, विशेश थान पर आते हैं, और अमीनो अमल के बीच में polypeptide यह हम कहते हैं peptide बंदन बनाते हैं और हमारे पास इसी प्रकार polypeptide chain यहां बन जाती है तो मैंने आपको यहां बताया कि tRNA वो आगे तक ले जाते हैं किसे amino amal के cytoplasm से जो है वो tmRNA तक ले जाते हैं कौन ले जाते हैं tRNA ले जाते हैं amino amal को ले जाते हैं mRNA तक tRNA द्वारा और यो इसमें उपस्तित हमारे पास antikodon होते हैं वो हमारे कोडोन के पूरक होते हैं, और इस प्रकार जो हमारे पास जो कोई एक अमीनो अमल ये हो गया, जो दूसरा अमीनो अमल जो होगा, प्रकार जो हमारे पास ये ही जो है, ये क्या कहलाता है, यही हमारे पास जो है वो protein sensation कहलाता है और साथ ही हमारे पास इसके द्वारा क्या होता है? अमेनो अमल जो है वो active हो जाते हैं और इस प्रक्रिया को protein का बनना कहते हैं, protein का बनना शुरू हो जाता है, इसी प्रकार यही हमारे expression का उत्तर हेगा.